हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। Welcome back to our channel APNIL vlogs. तो कैसे लगे आप लोगों को वृंदावन के वृंदावन का व्लॉग कैसा लगा आपको? चाहते हैं दर्शन करना चाहते हैं श्री कृष्ण जन्मभूमि वृंदावन, तो आ, मैं फिर से कहूँगी एक बार आपसे कि आप आ, अगर कोशिश करें, अगर हो पाए तो सैटरडे संडे बिल्कुल ना जाएं, वरना आपको दर्शन, बिल्कुल सही बात है कि इतना जो रश वहाँ पे हो रहा है ना, इतना मैंने हमने कहीं नहीं देखा किसी भी तीर्थ स्थान। जैसे हम वैष्णो देवी भी गए थे, वहाँ पर एक प्रॉपर जो है बहुत अच्छा सा मैनेजमेंट है कि लाइन चल रही है, कोई भीड़ नहीं, कोई धक्का मुक्की नहीं। लेकिन हम अभी तक तीन बार जा चुके हैं, इतना रश हमें नहीं मिला जितना इस बार हमें संडे में श्री कृष्ण जन्मभूमि वृंदावन, मतलब आप यकीन नहीं करोगे कि हम जब शाम को वृंदावन पहुँचे हैं और जब बांके बिहारी जी मंदिर हम जब दर्शन के लिए जा रहे थे तो लाइन, मतलब मैं क्या बताऊं कि कितनी दूर से जो मार्केट है वृंदावन की, जो बांके बिहारी का जो मार्केट है वहाँ पर, उससे पहले ही वहाँ से इतनी लंबी लाइन थी। और वो तो छोड़िए, सुबह के टाइम बता रहे हैं वहाँ पे जो लोग थे, जब जिस हमने ई रिक्शा किया वो बता रहा था कि सुबह जिसे कहते हैं ना भगदड़ वाली भीड़ थी, इतनी भीड़ थी कि शायद भगवान भी ये बोल रहे होंगे कि ये क्या हो रहा है। भगवान तो नहीं चाहते होंगे कि इस तरीके से भीड़ भाड़ शोर शराबा। मुझे लगता है कि देखिए हफ जिसको जाना है महीने में एक बार जाए, पंद्रह दिन में जाओ आप, चाहे आप कम जाओ, लेकिन सैटरडे संडे मत जाओ। कोई भी एक दिन चुन लो, लेकिन सैटरडे संडे अक्सर क्या होता है जिनको छुट्टी बिल्कुल नहीं मिलती है, जो बहुत ज़्यादा हो सकता है कि किसी की मजबूरी हो, वो एक अलग बात है, लेकिन कोशिश करें कि चाहे आप जाएं दो महीने में एक बार, तीन महीने में एक बार जाएं, क्योंकि लेकिन जो भगवान ना करे ऐसा कोई हादसा हो जाए, मतलब आप यकीन नहीं करेंगे कि कृष्ण जन्मभूमि में यूवी बीच में था, मतलब मैं पीछे, मैं हाँ यूवी बीच में था, ये पीछे थे, मैं आगे हो गई थी। मतलब अगर वहाँ कोई भगदड़ में अगर गिर जाए वो उठ नहीं सकता। मतलब आप समझ लो किस हद तक भीड़, किस हद तक, जिसमें कि अंदर कोई मोबाइल अलाउ नहीं थे, कुछ नहीं था। लेकिन सबसे बड़ी कमी जो एक चीज़ हो रही है वो हो रही है मैनेजमेंट की। बिल्कुल भी वृंदावन मथुरा यहाँ पे जो है मैनेजमेंट बिल्कुल नहीं हो पा रहा है। मतलब जो अगर मैनेजमेंट नहीं भी हो पा रहा है तो जो लोग आ रहे हैं ना, श्रद्धालु जो दर्शन करने आ रहे हैं, उनको ये तक नहीं लग रहा है कि चलो हम दर्शन करने आए हैं, भीड़ भाड़ मत करो, धीरे धीरे से लोग लाइन, जब एक लाइन बनती है तो धीरे धीरे से आप चलते जाओ और लाइन भीड़ बढ़ती जाएगी। लेकिन पता नहीं कुछ होते हैं ना लोग जो बिल्कुल समझदार समझदारी नाम की चीज़ नहीं होती, पीछे से धक्का आए जा रहा है, मतलब गिरने के लिए तैयार, आप दब जाओगे। मतलब छोटा बच्चा तो भाई मैं बोलूँगी बिल्कुल भी। और अगर आपको यकीन नहीं होता है तो खुद जाके देख लेना, कई तो वीडियोस भी आई हैं वहाँ का। इस तरीके से मत करो वृंदावन मथुरा का हाल, मतलब ऐसा ना हो जाए कि बिल्कुल ही कोई ऐसा हादसा ना हो जाए, मतलब बहुत ज़्यादा बिल्कुल भयंकर वाली। ख़ास तौर से जो वृंदावन के मंदिर हैं, ये एस्कॉन हो गया, बांके बिहारी, राधा बल्लभ, यहाँ पे अति वाली भीड़ है। और श्री कृष्ण जन्मभूमि है तो मुझे नहीं लगता था कि इतनी, क्योंकि बहुत बड़ा मंदिर है वो, लेकिन जो व्यवस्था है ना वो बिल्कुल सही नहीं है। बिल्कुल आधे वी I P दर्शन कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा वी I P दर्शन की तो ऐसा हाल हो रहा है ना वहाँ पे कि पता नहीं। लेकिन देखिए वी I P दर्शन करने वाला तो कर रहा है, लेकिन भगवान उसे दर्शन दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं वो नहीं पता। जो वी I P दर्शन कर रहा है, पैसे दे के भगवान के दर्शन कर रहा है ना, मुझे नहीं लगता कि भगवान उसके दर, उसको भगवान दर्शन दे रहे होंगे। वो तो जाके खुश हो रहा है कि मैंने पैसे दे दिए और मैं दर्शन कर रहा हूँ। कभी ये देने वाले जो है ना वो ये ज़रूर सोचें कि भगवान तुम्हें दर्शन देंगे, तुम जो पैसे दे के दर्शन कर रहे हो। बहुत गलत है, मतलब बहुत ज़्यादा। फिलहाल कोई बात नहीं, अब तो हम कभी भी अब जो है आगे से तो मतलब बिल्कुल क्लियर है कि हम सैटरडे संडे कभी नहीं जाएंगे। चाहे आप बार बार मत जाओ, हर महीने मत जाओ, अपना तीन महीने चार महीने जितना भी कम से कम जाओ, लेकिन आप इतना ज़्यादा भीड़ में जाओगे तो आपको दर्शन तो नहीं मिलेंगे। भगवान इतने शोर शराबे की जगह, भीड़ भाड़ की जगह तो भगवान नहीं मिलेंगे आपको। तो चलिए कोई बात नहीं, करते हैं। मैंने बस आपके साथ शेयर किया थोड़ा सा। टाइम देखिए हो रहा है ढाई बज रहे हैं और यूवी गया है स्कूल, बस आने वाली है होगी तो मैं लेने जाऊंगी। और मौसम ऐसा हो रहा है, दिखाती हूँ आपको भी, नहीं देखो तो मौसम जो है काफ़ी अच्छा हो रहा है, खूब बारिश हो रही है, काफ़ी ठंडा मौसम हो रहा है, काफ़ी दिन से मतलब बढ़िया मौसम हो रहा है। और जो है एसी लगभग जो है, कल भी एसी नहीं चलाया था, ऐसा हो रहा है। दिन में तो बिल्कुल एसी नहीं चल रहा, काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है, खूब बारिश हो रही है ना, इस वजह से बढ़िया लग रहा है। तो चले चलते हैं, टू थर्टी हो रहा है, तो कपड़े डालने हैं, बाकी बाहर मैंने मशीन लगा रखी है। तो चलिए पहले मैं लेकर आती हूँ यूवी को।
Three hours later.
चलो जी शाम हो गई है, थोड़ी बहुत देर जो है रेस्ट किया, यूवी स्कूल से आया बैठा है पीछे, और मैं बनाऊंगी अब शाम की चाय, इवनिंग टी। अभी मौसम अब बढ़िया सा होने लगा है थोड़ा सा ना, जैसे शाम को चाय वगैरह का मौसम जो सर्दी में होता है ना ठंडा ठंडा, वैसा होने लगा है। मतलब चाय पीने में अब जो है वो आनंद आ रहा है। गर्मी में तो चाय इतनी अच्छी नहीं लगती, तो अब अब आया मौसम चाय पीने का भाई। और कुछ दिन ऐसे हो रहे हैं जैसे सर्दी में होते हैं, जैसे अभी क्या टाइम हुआ यूवी, साढ़े पाँच बजे ही जो है एकदम अंधेरा सा, मतलब जैसे सर्दियों का मौसम होता है ना वैसा हो रहा है। फीलिंग आने लगी, दिवाली वाली फीलिंग आने लगी, लग रहा है कि हाँ भैया दिवाली जो है आने वाली है।
<clears throat> चलो दिवाली आएगी, साफ सफाई होगी, काम बढ़ेंगे सारे। और एक good news भी है आप लोगों के लिए, good news है और अब हमारे लिए भी है और आप लोगों के लिए भी है। बहुत बड़ा, बहुत बड़ी good news. लेकिन कोई आने वाला है, आने वाला है, आने वाली है वो नहीं पता, लेकिन कोई आने वाला है। good news. तो कोई आने वाला है या आने वाली है वो अभी नहीं पता चलेगा, लेकिन कोई नन्ना मेहमान आने वाला है। ये good news है। आप लोग भी सोच रहे होंगे कि अचानक से ये कैसे हुआ, बट ये जो है <laughs> ये सही है, सही बात है। good news आने वाली है। यूवी बताएगा, बताओ यूवी, आने वाला है ना कोई? है भाई की बहन?
पता नहीं।
हम्म अभी नहीं पता। मैंने सोचा कि इसको थोड़ा सा जो है बता देते हैं आप लोगों को, ताकि शौक ना हो कोई भी कि ये क्या हो गया। इसीलिए थोड़ा थोड़ा हिंट मैंने आपको दे दिया है कि आ, कुछ तीन से चार होने वाले हैं हम लोग। तो खुशी हो रही है, हैं यूवी? खुशी हो रही है कितनी? <laughs> यूवी को देखो, इधर देखिए, इधर देखिए। यूवी तो बहुत खुश है फिलहाल, सभी जो है बहुत खुश हैं। तो अभी बताएंगे क्या है, कौन क्या है, वो सब चीज़ें बताएंगे आप लोगों को बाद में। हो सकता है कि अगले व्लॉग जब तक आए तब तक आपको पता चल जाए कि क्या है। तो बस यही आज की स्पेशल बात सोचा कि आप लोगों से की जाए, और क्योंकि एकदम से अगर ऐसा कुछ हुआ तो आप लोग सोचेंगे अरे ये क्या हुआ। तो मैंने कहा धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा बताते हैं क्या है। तो इसके लिए करना पड़ेगा आप सभी को वेट, और अगला व्लॉग या अगले से अगले व्लॉग का करना पड़ेगा इंतज़ार। तो ज़रूर से इंतज़ार तो रहेगा, मैं जानती हूँ, और मुझे भी खुशी होगी बताते हुए, इसीलिए थोड़ा वेट कीजिए। पूरा अभी कैसे बता दें, पूरा अभी सब कुछ नहीं पता चलेगा, बाद में ही बताएंगे आपको जो होगा। तो चलिए कोई बात नहीं, पीते हैं गर्मा गर्म चाय। और आपको सुनने में ये खबर कैसी लग रही है बताइएगा प्लीज़। ये कैसी स्मेल आ रही है? बस सर्दी समझ लो आ ही गई। और हमारे कान्हा जी ये बैठे हुए हैं यहाँ पे। पीछे मैंने जो है क्रीम कलर के कर्टन्स लगा दिए इनके, ये लेकर आए थे हम जन्माष्टमी पे, तो अब अच्छा लग रहा है पूरा के पूरा। अब देखो नाइट का व्यू तो बहुत ही सुंदर लगता है। तो बहुत दिनों बाद हमारे कान्हा जी के दर्शन ऐसे ये बैठे हुए हैं यहाँ पे। थोड़ी बस अब साफ सफाई होगी क्योंकि नवरात्रे हैं दो तारीख से, तो उसकी तैयारी, मंदिर की सफाई वगैरह सब कुछ। मैं सोच रही हूँ कि अभी तो फिलहाल काफ़ी टाइम है, तो दो तीन दिन पहले ही मंदिर की सफाई करूँगी।
आज मैं नीचे गई थी यूवी को लेने, तो मैंने लिए एप्पल। शायद हो सकता है आप लोगों के साथ भी ऐसा होता होगा, मतलब मैंने अपने हाथ से देख के सही वाले एप्पल चढ़ाए, ठीक है। लेकिन ये ना काफ़ी टाइम से चीज़ चल रही है, काफ़ी पहले भी जो यहाँ पे बुद्ध बाजार लगता है, आ, मतलब जो मंडी लगती है, वहाँ पे भी क्या हुआ है कि अगर आप एप्पल, ख़ास तौर से सेब और आम, ये जो फ्रूट्स हैं ना, इसमें ज़्यादा मतलब मतलब ऐसे होते हैं कि हम लोग देखने में छांटने में बिजी से हो जाते हैं उसमें। तो मैंने एप्पल लिए, यूवी रुको छोड़ मत जाओ, एप्पल लिए, एप्पल मैंने खुद अपने हाथ से चढ़ाए। तो एक होता है ना, काफ़ी दिन हो गए तो मैंने ध्यान नहीं दिया, क्योंकि ये कई बार मंडी में होती है चीज़, क्योंकि भीड़ भाड़ होती है। तो एप्पल लिए फटाफट से डेढ़ किलो, और फिर मैंने पे, पे, पेमेंट कर दिया, पॉलीथिन ली, और यूवी आने वाला था, मैंने खुद छांट के उसके पॉलीथिन में तराजू में तोल के रख लिए, ले लिए, ठीक है। घर आके देख रही हूँ दो बड़े बड़े एप्पल बिल्कुल ख़राब, मतलब सोचो आप, और इतना गुस्सा आया देख के, मैं तुरंत गई, क्योंकि वो सोसाइटी में गेट के बाहर ही जस्ट क्या कहते हैं ठेला लगा हुआ है। जाते ही मैंने बोला कि भैया ईमानदारी से कमा लो। साफ पता चल गया उसने जान के करा है, क्योंकि बिल्कुल उसके एक्सप्रेशन ऐसे थे कि अच्छा ये क्या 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 कह रही हो मैडम आप। मैंने कहा ये क्या है, मैंने उसको इतना सुनाया ना, मैंने कहा ढंग से, मैंने कहा ईमानदारी से कमा लो थोड़ा भाई, हैं तुम ये इतना मतलब वो कर रहे हो कि यहाँ खड़े हो के बेवकूफ़ बना रहे हो दूसरों को। मतलब कोई और होता ना शायद आदमी तो झापड़ भी लगा देता सच में। तो इतने बदतमीज है कि ईमानदारी की कमाई नहीं खाएंगे। दो एप्पल बदल दिए पूरे पूरे, इतने बड़े बड़े, मतलब ढाई सौ ग्राम तो होंगे ही वो बड़े बड़े एप्पल। मतलब आंखों के सामने बदतमीजी है, देखो जरा, है इतने सारा ठेला लगा हुआ है, लेकिन लालच इतनी बुरी बला है ना कि मतलब ईमानदारी की कमाई नहीं खा सकता कोई, ये हाल है इन लोगों का। गुस्सा तो इतना आया कि वही मतलब मन कर रहा कि मार दो घूंसे, ऐसा लग रहा। स्पेशली मैं ऊपर आई, कपड़े मैंने चेंज कर लिए, मैं दोबारा गई फिर नीचे वो करने, दिमाग मेरा खराब हो गया बिल्कुल। मैं गुस्सा सुना के तुम्हें बहुत आई है ना, खड़े हो जाते हैं यहाँ पे, मैंने कहा ईमानदारी की ये मतलब काफ़ी बातें मैंने सुनाई। इसलिए आप लोग भी वैसे सबके कई बार सबके साथ ही हुआ हुआ ये पहले भी हो चुका है एक बार मंडी में, तब तो हम वापस नहीं जा पाए। एक बार मेरठ में पापा के साथ हुआ था, आम लेकर आए थे जब, तो आम खराब निकले घर आके देखा तो। तो ज़रूर से ध्यान रखें, ये लोग ना कर, इन लोगों का कोई ईमान वो नहीं है इनका, बहुत ये लोग मतलब दो तीन पैसों के चक्कर में ऐसी बेईमानी करते हैं ना कि मतलब शर्म भी नहीं आती है भाई, बदतमीज। चलो भाई, वो तो अच्छा हुआ सोसाइटी के बाहर खड़ा था तो मैं चली भी गई थी, दूर होता तो कौन ही जाता बताओ, बस खून ही जल जाता हमारा तो। मेरे फेवरेट बिस्किट चल रहे हैं आजकल, ये ये है गुड डे का जीरा बिस्किट, बहुत टेस्टी है, नया आया है ये अभी। हम्म हम्म ये क्या है?
भूल गए घर से।
मैं पहले तो चार नहीं लिखवा दिए, रखवा दिए, फिर उनसे कहा कि आप।
वाह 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 वाह, चप्पल बाहर ही रखा करो कहीं से आते हो तो। इतनी याददाश्त तुम्हारी कम है, हैं? बताओ हद है। कहाँ है थैला दो। चलो भाई, अरे भैया जगह ही कभी कभी जगह कम पड़ जाती है। हटो, एप्पल यहाँ रख दो। हैं क्या क्या कह रहे हो? एक्सपायरी देख ली सबकी? हैं?